समस्कार दोस्तों बागे लक्ष्मी काने वाले एपिसोड में आप लोग देख पाएंगे कि सालू लक्ष्मी समय रिसी के बारे में बात करती हुई नजर आ रही है कि हाँ रिसी को एक मौका दिया जाए आप लोग जानते ही कि लक्षमी के दिल में रिषी के लिए इसमय फीलिंग है और वो इन चीजों को बोलते हुई भी नजर आ रहे है सालू से लक्षमी लक्षमी ने बोल दिया है कि मुझे फीलिंग है और मैं चाहते हुँ यही हूँ कि किसी भी तरीका से हम दोनों का रिष्टा एक बार फिर से पूरी तरीका से पावलिस हो आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि कहाणी का थोड़ा नहीं बलकि इस समय एक और भी बहतरें टूश्ट दस्तक देता हुआ नजराने वाला है दोस्तों कहते हैं हर एक चीज के पीछे अपनी एक सोच होती है और सोच को किसी भी तरीका से बदला जा सकता है और इस समय रिष्ट की सोच किसी भी तरीका से मलिसका के लिए नहीं है और नहीं यह चाहता रिष्ट की मलिसका इस घर की बहु बने बलकि रिसी को सुरी भी इतना पता है कि अगर इस घर में किसी का राइट्स है तो वो लक्षमी का है और लक्षमी ही इस घर में रहने ही चाहिए आप लोग जानते हैं कि रिसी एक ऐसा सक्स है कि जो अपने लक्षमी को कभी भी वो अपने से दूर नहीं होना देने चाहता है और वहीं पर ही सालों भी इस चीज को अब रिसी और लक्षमी दोनों के लिए बोलती ही नजरारी की जिन्रकी नहीं हो सकता है तो मैं ये आखरी मौका दिया है इस मौके को जाने मत दो क्योंकि एक दूसरे के साथ रहोगे तो एक दूसरे के साथ मैं खुस भी रहोगे और एक दूसरे से जुदा रहोगे तो ना खुस रहोगे और ना ही किसी भी तरीका से तो मैं कोई अच्छा होगा तुम्हार साथ में जी हाँ क्योंकि अब रिशिय और लक्षमी दौनों एक दूसरे के साथ मैं जल्द ही नज़र आएंगे मलिस्का को इस घर से हमेशा मेंसा के लिए रिशिय विदा कर देगा क्योंकि रिशिय बोलता हो नज़र आएगा कि मुझे इस घर में किसी भी तरीका से मलिस्का चाहिए ही नहीं क्योंकि मलिस्का ने अभी तक इस घर में एक नहीं बलकि कितने करम कांट करे हैं